साल में एक बार होता है इतना बड़ा हंगामा, तो कौन खींचेगा भैया panorama? आजकल ये panorama panorama कुछ ज्यादा ही हो रहा है, क्यों? वेल, आजकल के आप जितने भी smartphone देखोगे, अगर आप उन smartphone के कैमरे को open kroge तो वहां पर आपको भले ही कोई दूसरा मोड मिले या ना मिले, लेकिन भैया आपको panorama mode जरूर देखने को मिलेगा। लेकिन एक मिनट रुको यहाँ पर भैया, आखिर में ये panorama mode होता क्या है और इसका क्या काम है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि भैया आखिर में ये panorama mode कैमरे में किस तरह से काम करता है। वेल, आपके मन में भी ये सारा डाउट है तो जानना है तो इसके लिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। हेलो गाइस, मेरा नाम है manoj saru और technology gyan चैनल में आपका स्वागत है। वेल, ये स्मार्टफोनों में panorama mode किस तरह से काम करता है, इसका क्या यूज है, ये जानने से पहले आपको ये जानना बहुत ही जरूरी है कि भैया आखिर में ये panorama mode है क्या। उसके बाद आपको यूं चुटकियों में समझ आ जाएगा, आसानी से समझ आ जाएगा कि भैया आखिर में panorama mode किसी भी smartphone में किस तरह से काम करता है। Panorama mode आजकल के smartphone में एक ऐसा इंपॉर्टेंट फीचर है या फिर कह लो एक ऐसा फोटोग्राफिक टेक्निक है जिसका इस्तेमाल किया जाता है Photography में या फिर कह लो स्मार्टफोनों में एक wide angle फोटोज को क्लिक करने के लिए। अब ये थोड़ा सा टेक्निकल हो गया, ये wide angle क्या है, क्यों, तो चलिए इसे एक सिंपल से एग्जांपल के थ्रू समझते हैं। वेल, अगर हम यहाँ पे panorama के hindi मतलब में जाए तो यहाँ पर panorama का hindi जो मतलब होता है वो होता है चारों ओर का दृश्य या फिर कह लो चित्रमाला। अब यहाँ पे भैया आप panorama के hindi मतलब से आसानी से समझ गए होंगे कि भैया आखिर में ये panorama क्या होता है और इसका क्या यूज है। तो जब भी आप अपने स्मार्टफोनों में कैमरा ऐप को open करते हो तो हमेशा कैमरे में स्टैंडर्ड कैमरा जो मोड होता है वही open होता है या फिर कह लो नॉर्मल कैमरा जो मोड होता है वही open होता है। लेकिन वहां पर अगर आप उसे थोड़ा सा चेंज करोगे तो वहां पर आपको कई और सारे मोड देखने को मिल जाते हैं, जिनमें से एक और पॉपुलर मोड है जिसका नाम है panorama mode. तो यहाँ पर आप पूछोगे कि भैया आखिर में ये नॉर्मल कैमरे मोड में और panorama mode में क्या अंतर है, दोनों ही सेम फोटोज क्लिक करते हैं। तो इसे एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। यहाँ पर मान लीजिए अगर आपको किसी ऐसी जगह पर जाते हो या फिर ऐसी जगह पे आप घूमते हो और यहाँ पर आपको कोई दृश्य या फिर कोई सामने का नज़ारा अच्छा लगा हो या फिर आप किसी जगह पे बैठ के फोटोज को क्लिक करना चाहते हो तो यहाँ पर आप नॉर्मल मोड से क्लिक करोगे तो क्या होगा, उस कैमरे में आपको जो कुछ दिखाई देगा सिर्फ उसी फोटोज को वो कैप्चर करेगा या फिर कह लो क्लिक करेगा, जो भी नॉर्मल कैमरा होता है। लेकिन सोचो अगर आप कोई ऐसी जगह पे जाते हो जहां पर बहुत ही बड़ी लंबी बिल्डिंग है, ऊंची ऊंची बिल्डिंग है और जिस जगह पे आप खड़े हो उस जगह से आप फोटो क्लिक कर रहे हो तो वहां पर वो जो फोटो है वो पूरी बिल्डिंग नहीं आ रही, सिर्फ क्रॉप ही आ रहा है, उसका आधा पार्ट आ रहा है। या फिर आप ऐसी जगह पे जाते हो जहां का जो दृश्य है वो काफी बढ़िया है लेकिन आप जो फोटो क्लिक कर रहे हो वो सिर्फ क्रॉप होके आ रहा है, एक लिमिटेड पोर्शन ही उसका आप क्लिक कर पा रहे हो। तो ऐसे कंडीशन में आप क्या करोगे भैया, आपको तो नीचे से लेके पूरे ऊपर तक की बिल्डिंग की फोटोज क्लिक करनी है या फिर आपको यहां से लेके यहां तक जितना भी दृश्य आ रहा है वो सारा का सारा क्लिक करना है। तो ऐसे कंडीशन में क्या करोगे, तो यहीं पे काम आता है दोस्तों panorama mode.
तो यहाँ पर आप एक छोटे से smartphone के कैमरे से एक बहुत ही बड़ी एक लेंस के फोटो ले सकते हैं, या फिर कह लो एक wide angle photos को क्लिक कर सकते हो, जहाँ पर भैया आप बहुत सारी चीजों को एक साथ एक ही फोटो में दिखा सकते हो। लेकिन एक मिनट रुको, यहाँ पर अब सवाल उठता है कि भैया आखिर में ये panorama mode किसी भी smartphone में किस तरह से काम करता है, किस तरह से ये एक नॉर्मल कैमरे से जो हमारे smartphone में लगा होता है उससे किस तरह से ये एक wide angle photos को क्लिक कर लेता है। तो इसे समझना बहुत ही आसान है। जब भी आप अपने smartphone में panorama mode को open करते हो और इसे स्टार्ट करते हो तो वहां पर आप देखना हमेशा आपको एक एरो जरूर दिखा जाता है। तो ये एरो क्या होता है, बेसिकली जिस भी डायरेक्शन में, यानी आपको एक डायरेक्शन से दूसरे डायरेक्शन में, यानी इस डिस्टेंस के बीच में जो भी दृश्य आ रहा है, जो भी पिक्चर आ रहा है, उन सभी को अगर आपको रिकॉर्ड करना है, एक सिंगल फोटो में कैप्चर करना है, तो यहाँ पर आपको उस डायरेक्शन को जो भी एरो दिखा रहा है उसे अपने फोन को इस डायरेक्शन में धीरे धीरे, बिल्कुल धीरे धीरे स्लोली मूव करना होगा और लगातार मूव करते रहना होगा। अगर आप फास्ट से मूव करोगे तो जो फोटो है वो उतनी अच्छी नहीं आएगी। तो यहाँ पर एरो का बेसिकली वही यूज होता है कि आपको डायरेक्शन बताता है कि किस डायरेक्शन से आपको फोटोज को क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्या होता है, जैसे ही आप इस डायरेक्शन में धीरे धीरे अपने फोन को मूव करते हो panorama mode को open करके, तो यहाँ पर ये panorama mode करता क्या है, आपके फोन से कंटिन्यूसली यानी लगातार फोटोज को क्लिक करते रहता है। जी हाँ, यहाँ पर panorama mode में एक ऐसा फीचर डाला गया है जिससे कि आप जब भी आप एक डायरेक्शन से दूसरे डायरेक्शन में मूव करेंगे तो उस डायरेक्शन के बीच में यानी उस रास्ते के बीच में जितने भी फोटोज आएंगे वो एक एक करके उन सभी फोटोज को क्लिक करता जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट काम आता है वो सबसे इंपॉर्टेंट काम है जो panorama में होता है, जिसके बाद ये आपको जो फाइनल इमेज है, जो एक लंबी इमेज है, वो आपको मिल पाता है। तो यहाँ पर एक एल्गोरिथम का यूज किया जाता है जिसका नाम है मैचिंग एल्गोरिथम, या फिर आसान भाषा में कह लो तो एक ऐसा सॉफ्टवेयर यूज किया जाता है जिसमें ऐसा कोड लिखा गया है, ऐसा टूल बनाया गया है, एक मैचिंग टूल बनाया गया है। तो ये मैचिंग टूल बेसिकली करता क्या है, जैसे कि एक फोटो क्लिक करा, उसके बाद ये जो आगे मूव करेगा तो उसका दूसरा पोर्शन क्लिक करता है। तो यहाँ पर पहले और दूसरे फोटो के बीच में जो भी मैचिंग एजेस है, जो भी मैचिंग पार्ट है, उन दोनों मैचिंग पार्ट को वो ये जो एल्गोरिथम है या फिर कह लो सॉफ्टवेयर है panorama mode के अंदर वो मिला देता है। ठीक है, उसके दूसरा पार्ट और उसके बाद जो तीसरा पार्ट आप क्लिक करोगे फोटो में, हालांकि ये जो सारा काम है वो ऑटोमेटिकली करता है, आपको अलग-अलग करके नहीं दिखाता है। तो यहाँ पे जो तीसरा पार्ट है फिर वो दूसरे से मैच करेगा, फिर तीसरा जो पार्ट है वो चौथे से मैच करेगा। इस तरह जितने भी फोटोज को क्लिक करा उन सभी के एजेस को, मैचिंग पार्ट को चिपका देता है या फिर कह लो ऐड कर देता है उस। तो यहाँ पे इन सभी के बाद जो फाइनल रिजल्ट निकलता है वो बेसिकली एक panorama mode कहलाता है। तो यहाँ पे देखा जाए तो ये जो panorama mode है वो सभी फोटोज को यानी सभी इमेज को जो सामने कैमरे के सामने देखा जाता है उन सभी को एक एक करके क्लिक करता है कंटिन्यूसली लगातार, जो कि आपको पता नहीं चल पाता। उसके बाद फाइनल में जो भी फोटोज आते हैं उन सभी को मर्ज कर देता है या फिर कह लो ऐड कर देता है, जो भी एजेस है मिला देता है, और उसके बाद जो भी फाइनल रिजल्ट है वो आपको एक अच्छा मतलब एक पूरा लैंडस्केप बहुत ही लंबा फोटो के रूप में शो हो जाता है।
तो यहाँ पर अगर आप इस इमेज को जो भी आप panorama mode से क्लिक करते हो उसे आप ध्यान से देखोगे तो डेफिनेटली अगर आपने अपने हाथ से क्लिक करा है panorama mode से फोटो तो वहां पर आपको कुछ ना कुछ एजेस देखने को जरूर मिल जाएंगे, क्योंकि आपका जो हाथ है वो कंटिन्यूसली लगातार एक ही डायरेक्शन में बिल्कुल एकदम राइट डायरेक्शन में मूव करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, आपका हाथ थोड़ा बहुत तो जरूर हिल जाता है। तो वहां पर हमेशा फोटो को जूम करके देखना, वहां पर आपको हल्का फुल्का कट देखने को जरूर मिलेंगे, क्योंकि भैया ये जो सॉफ्टवेयर है वो इतना भी एडवांस नहीं है कि बिल्कुल एक्यूरेट ही मैच कर देगा। इसके लिए या तो आपको ट्राइपॉड का इस्तेमाल करना होगा या फिर अपने हाथ को एकदम बिल्कुल स्मूथली सेम डायरेक्शन में मूव करना होगा, तभी जो फोटो है वो एकदम परफेक्टली आएगा। तो भैया ये था सारा panorama का फंडा। I hope अब आपको समझ आ गया होगा कि ये panorama क्या है और panorama किस तरह से काम करता है। तो यार अगर अच्छा लगा और कुछ जानने को मिला, कुछ सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, मुझे अच्छा लगेगा। तो बस यार इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे, कुछ जानने को मिला तो वीडियो लाइक जरूर कर देना और कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और हो सके तो इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि और लोगों को भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। और अगर आपको इसी तरह के वीडियोस पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, ये बिल्कुल फ्री है, बेल आइकन पे जरूर दबाना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। तो मिलता हूं मैं आपको एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।